हेलो व्राइंट्स कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों आप विशाला सब करता हूँ आपी के चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होंगी पसंद आ रही हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए का और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमा तो मैं आपको बताऊंगा कैसे क्या है तो दोस्तों मैं विशाला आप सबका स्वागत करता हूँ आपके और हमारे अपनी चैनल में इनके से अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरू कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों ओके दोस्तों चैनल को बिल्कुल भी सब्सक्राइब करना नहीं बूलना है आपको और बैल आइकन को भी दबा देना बैल आइकन को दबाएंगे तो आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाएगी हमारी अपकमिंग वीडियो की ओके दोस्तों और इससे हमको मोटिव आपको शो हो जाती है और आप क्या करते है वो सारी नोटिफिकेशन शो हो जाने के बाद जितनी भी नोटिफिकेशन शो हो जाती है कभी कभी आप वो सारी नोटिफिकेशन को हटा देते हैं ओके दोस्तों और जो इंपोर्टन नोटिफिकेशन होती है वो भी चली जाती है तो ये notification जाती कहा है कभी आपने सोचा है ओका दोस्तो, ये सारी notification वही रहती है आपके mobile में लेकिन hidden setting के पास होती है ओके दोस्तो, hidden setting में ये सारी होती है आप क्या है इन notification को कैसे चेक कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे दोस्तो आपको क्या करना होता है आप अपनी स्क्रीन पे आने के बाद आपको टैप करके रखना है और विजट पे चले जाना है विजट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग मिल जाएगी किसी किसी mobile पे setting नहीं मिलेगी तो आपको क्या करना है setting यहाँ पे अगर नहीं मिलती है यहाँ पे setting अगर आपको मिल जाती है तो आपको क्या करना है drag करके इस तरीके से setting आपको यहाँ ले आनी है हाला कि यह वो setting नहीं है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ इसको मैं हटा देता हूँ और किसी किसी के mobile में आपको ये setting नहीं मिलेगी तो मैं उसका तरीका भी आपको बताऊँगा कि कैसे आपको वो setting आपको easily मिल जाएगी तो वो setting in case आपको यहां मिल जाती है तो आप यहां पे लेके उसे खोल लीजेगा और जैसे आप उसे खोलेंगे वो setting इस तरीके से शो होगी आपको और वहां पे setting में जाके आपको एक और setting शो होगी जिसको बोलते हैं notification log log क्या होते हैं दोस्तो दोस्तो developer जब भी कोई application develop करते हैं तो उसके लिए बहुत सारे logs की जरूद होती है वो उन logs की मतलब से पता करते हैं कि किस चीज के लिए किस कितने जाने की कहने का मतलब यह है कि बहुत सारे log होते हैं कौन सा issue कहां से आ रहा है तो यह developer उसी चीज से उनी log से पता करते हैं तो यह front end के log होते हैं यह सारे log का कहने का मतलब यह है जितनी भी लॉग यानि कि जितनी भी नोटिफिकेशन देखिए दोस्तों में को सारी नोटिफिकेशन यहां पर अगर शो होंगी, जैसे कि देख सकते हैं में को सारी नोटिफिकेशन यहां पर शो हो रही है, यह जो मैं हटा चुका हूँ already, ओके दोस्तों इन नोटिफिकेश को बापस से ले आते हैं लेकिन दोस्तो डिलेट नोटिफिकेशन की जगा आप इस नोटिफिकेशन लॉक को भी यहां से एकसेस कर सकते हैं अब दोस्तो बात करते हैं उन लोगों की जिन लोगों की में यहाँ setting का option show नहीं होता तो दोस्तो MIUI वाले set के लिए मैं आपको बताएता हूँ आपको क्या करना है हाला कि जातर set के लिए यह applicable है आपको अपने mobile के play store में जाना है और search करना है hidden setting के नाम से hidden setting MIUI के नाम से तोस्तो hidden setting MIUI for MIUI search करेंगे इसको आप install कर लेना है जैसे कि मेरे mobile में भी setting show नहीं हो रही थी मैंने इसे कर लिया और यहाँ पर जाके मैं notification log check कर सकता हूँ ओके दोस्तो यहाँ पर आपको सारी hidden setting show हो जाती है अपनी application भी manage कर सकते हैं easily काफी अच्छी application है यूज करके देखिएगा और भी बहुत सारी चीज़ा यहाँ आपको देख जादी है आपको जैसे कि hardware test करना है तो वह देख सकते हैं device की अपने device की information and testing करनी है तो वह आप यहाँ से देख सकते हैं तो काफी cool है यह इसे आप यूज कर सकते हैं यह setting भी बहुत अच्छी है और in case यह setting आपको phone में नहीं मिलती है तो यह application आप यूज कर सकते हैं तो उमीद है दोस्तो यह application आपको जरूर पसंद आई होगी यह video जरूर पसंद आईगी इनकेस अगर यह video पसंद आई हो तो video को like जरूर कीजिएगा चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा और bell icon को दबाना ना भूलें दोस्तो बहुत जल मिलेंगे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई दोस्तो और प्लीस चैनल को subscribe कर लिजिएगा दोस्तो